आप सभी प्रशिक्षु अध्यापक अध्यापिकाओं का आपके अपने चैनल online shikshan में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं कंप्यूटर मेमोरी के बारे में और उसके प्रकार के बारे में। सो, दोस्तों, इससे पहले आप काफ़ी कुछ जितनी बेसिक चीज़ें होती है कंप्यूटर की वो सभी पहली वीडियोस में जान चुके हैं। अगर आपने कुछ मिस किया है तो कमेंट बॉक्स में जाके आप कमेंट करके बताइए और प्लेलिस्ट में जाके अपनी वो वीडियो देख लीजिए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए एक धमाकेदार शुरुआत करते हैं, कंप्यूटर मेमोरी के बारे में जानते हैं बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में। अगर आपने पहले कभी कंप्यूटर नहीं पढ़ा है तो आप डरना छोड़ दीजिए, क्योंकि इसमें ऐसी कोई खास बात है ही नहीं कि जिससे आपको डरने की ज़रूरत हो। आपको बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में मैं पूरा सिलेबस कंप्लीट करवाऊंगी और आज करते हैं शुरुआत मेमोरी से। तो दोस्तों, मेमोरी से तात्पर्य एक ऐसी इकाई से है जो आवश्यकता अनुसार डाटा को स्टोर करके रख सके। यह इनपुट डिवाइस के द्वारा प्राप्त निर्देशों को कंप्यूटर में संग्रहण करके रखता है। इसे कंप्यूटर की याददाश्त भी कहा जाता है। मानव में कुछ बातों को याद रखने के लिए मस्तिष्क होता है, उसी प्रकार कंप्यूटर में डाटा को स्टोर करने के लिए क्या होता है, मेमोरी होती है। तो आप ये सब चीज़ बिल्कुल समझ गए होंगे। एक बार फिर से रिपीट करते हैं, कहीं कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। मेमोरी से तात्पर्य एक ऐसी इकाई से है जो आवश्यकता के अनुसार डाटा को स्टोर करके रख सके। यह इनपुट डिवाइस के द्वारा प्राप्त निर्देशों को कंप्यूटर में स्टोर करके रखता है। इसे कंप्यूटर की याददाश्त भी कहा जाता है। जैसे मानव की याददाश्त कहाँ होती है, मस्तिष्क में, उसी प्रकार कंप्यूटर की याद रखने योग्य जितनी भी बातें होती है वो सभी मेमोरी में स्टोर होती है। ठीक है दोस्तों, हम इसे इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि किसी भी निर्देश, सूचना अथवा परिणामों को स्टोर करके रखना मेमोरी कहलाता है। किसी भी निर्देश, सूचना अथवा परिणामों को स्टोर करके रखना मेमोरी कहलाता है। अब आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अब जानते हैं इसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन जितनी भी हमारे एग्जाम से रिलेटेड या हमारे सिलेबस से रिलेटेड है सब कंप्लीट करेंगे, आपका कुछ नहीं छूटेगा। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं कंप्यूटर की मेमोरी की, और उसके साथ हम अगर बिट और बाइट का जिक्र ना करें तो बात अधूरी रह जाती है। इसलिए हम जानेंगे बिट और बाइट क्या होती है, ठीक है, और इनका क्या काम है, किस तरह से इनका यूज़ होता है। तो मेमोरी में स्टोर किया गया डाटा कैसी फॉर्म में होता है, ज़ीरो और वन की फॉर्म में, यानी बाइनरी रूप में परिवर्तित होता जाता है। ज़ीरो तथा वन को संयुक्त रूप से बाइनरी डिजिट कहा जाता है। संक्षेप में इन्हें बिट भी कहा जाता है। ठीक है, संक्षेप में ज़ीरो और वन यानी बाइनरी डिजिट को बिट कहा जाता है। समझ गए अब? यह बिट कंप्यूटर की मेमोरी में घेरे गए स्थान को मापने की सबसे छोटी इकाई होती है। कंप्यूटर मेमोरी को मापने के लिए सबसे छोटी इकाई होती है बिट। अब आपको बिल्कुल समझ आ गया होगा। और बिट किसका संक्षिप्त रूप है, छोटा रूप है, बाइनरी डिजिट का। बाइनरी डिजिट को ही हम छोटे रूप में बिट के नाम से जानते हैं। ठीक है दोस्तों, बिट की हमने बात कर ली, क्या है, कंप्यूटर की मेमोरी को मापने की सबसे छोटी इकाई। ठीक है, सबसे छोटी इकाई होती है बिट। अब आपको क्लियर हुआ। और दोस्तों आठ बिट मिलकर बनते हैं एक बाइट। ठीक है, आठ बिट मिलके बनते हैं एक बाइट। आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि एक बाइट में कितनी बिट्स होती है या फिर आठ बिट्स में कितनी बाइट होती है। तो बिट्स के बाद कौन सा स्टेप आता है, बाइट का। ये भी कंप्यूटर की मेमोरी को मापने का एक इकाई होती है जो कि बिट आठ बिट को मिलकर एक बाइट बनती है। ठीक है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। और कंप्यूटर को की मेमोरी को मापने की सबसे छोटी इकाई बिट है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद अगर हम बात करें कि बाइट के बाद क्या आता है, तो वो आता है किलोबाइट यानी के बी। ठीक है दोस्तों, और एक हज़ार चौबीस बाइट्स को मिलकर बनती है एक किलोबाइट। उसके बाद एक हज़ार चौबीस किलोबाइट से मिलकर बनती है एक मेगाबाइट। किलोबाइट के बाद कौन सी वो आती है मेमोरी को मापने की जो इकाई होती है, वो आती है मेगाबाइट। और एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट को मापने के बराबर होती है एक गीगाबाइट। ये आपको याद रखना है। सबसे छोटी क्या होती है, बिट होती है। बिट के बाद बाइट्स होती है, फिर किलोबाइट, मेगाबाइट, गीगाबाइट, इस तरह से इनकी सीरीज होती है। ठीक है दोस्तों, और ये काफ़ी आगे तक जाती है, लेकिन हमें उतना पढ़ना है जितना हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना ज़रूरी है। तो एक बार फिर से रिवीजन करते हैं। आठ बिट्स मिलकर बनते हैं एक बाइट, एक हज़ार चौबीस बाइट मिलकर बनते हैं एक किलोबाइट, एक हज़ार चौबीस के बी यानी किलोबाइट मिलकर बनते हैं एक मेगाबाइट, और एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट मिलकर बनते हैं एक गीगाबाइट। दोस्तों बस याद रखने वाली बात यह है कि आठ बिट्स में एक बाइट बनेगी, फिर उसके बाद तो एक हज़ार चौबीस ही मिलके उसका नेक्स्ट स्टेप फिर उसके सामने लगता जाता है। इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब जानते हैं कंप्यूटर की जो मेमोरी होती है वो कितने प्रकार होते हैं उसके। कंप्यूटर की मेमोरी को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, प्राइमरी मेमोरी, सेकंड मेमोरी और कैशे मेमोरी। ठीक है दोस्तों, प्राइमरी को हम दो भागों में डिवाइड करते हैं, रैम और रोम। सेकेंडरी मेमोरी के अंदर क्या क्या चीज़ें आती है, जैसे पेन ड्राइव हुई, सी डी रोम हुई, D V D, hard drive etcetera, इस तरह की सारी मेमोरी होती है सेकेंडरी मेमोरी। अगर आप इनके बारे में नहीं जानते हैं तो don't worry, हम सब कुछ पढ़ेंगे बिल्कुल एक एक पकड़ के इनको, इनका बिल्कुल पोस्ट मास्टम करके छोड़ेंगे हम, आपको एक एक चीज़ इनके बारे में बताऊंगी। अभी आपको इतना समझना है कि मेमोरी के टाइप्स तीन होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी और कैशे मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी को हम रैम और रोम के नाम से जानते हैं, जबकि सेकेंडरी मेमोरी कैसी होती है, pen drive, C D ROM, D V D, hard drive etcetera. ठीक है, अब चलिए शुरुआत करते हैं प्राइमरी मेमोरी से। प्राइमरी मेमोरी को हम मेन मेमोरी के नाम से भी जानते हैं। यह वह मेमोरी होती है जो यूनिट सी को सीधे कंट्रोल या सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट से संपर्क रखती है, यानी सी पी यू से सीधे संपर्क रखती है तथा हर समय कंप्यूटर से जुड़ी रहती है। प्राथमिक या मुख्य मेमोरी कहलाती है। वह मेमोरी यूनिट जो सीधे सी पी यू से संपर्क रखती है तथा हर समय कंप्यूटर से जुड़ी रहती है, उसे ही हम प्राथमिक मेमोरी या फिर प्राइमरी मेमोरी के नाम से जानते हैं। प्राइमरी मेमोरी अनेक छोटे भागों में बटी हुई है जिन्हें लोकेशन या फिर सेल कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, और प्राइमरी या प्रत्येक लोकेशन में एक निश्चित बिट जिसे वर्ड लेंथ कह, कहते हैं स्टोर की जा सकती है। और कंप्यूटर में वर्ड लेंथ आठ, सोलह, बत्तीस या फिर चौंसठ बिट की हो सकती है। लोकेशन में डेटा संग्रहित करने के लिए लिखना तथा डेटा प्राप्त करने को पढ़ना कहते हैं, रीड एंड राइट मेमोरी। ठीक है दोस्तों, अभी इसके बारे में हम आगे और चर्चा करेंगे। प्राथमिक मेमोरी मुख्यतः इलेक्ट्रॉनिक या फिर सेमीकंडक्टर मेमोरी होती है और प्राइमरी मेमोरी को बनाने में इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग किया जाता है जो कि सिलिकॉन चिप से बने होते हैं। इनके विकास का श्रेय जे एस किल्बी को जाता है। ठीक है दोस्तों, प्राइमरी मेमोरी की खोज या फिर इनका विकास किसने किया था? जे एस किल्बी ने। आपको ये याद रहेगा। ठीक है, प्राइमरी मेमोरी के बारे में हमने डिस्कस कर लिया क्या होती है, प्राथमिक मेमोरी होती है और ये कंप्यूटर से या फिर सी पी यू से डायरेक्ट कनेक्शन रखती है। अब हम इसके टाइप्स के बारे में बात करेंगे, जिनमें पहला है रोम, आर ओ एम, जिसकी फुल फॉर्म होती है रीड ओनली मेमोरी। और आपके एग्जाम में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जैसे इनकी फुल फॉर्म। तो रोम की फुल फॉर्म क्या होगी? रीड ओनली मेमोरी। ठीक है, अब ये किस तरह से है, क्या है इसका मतलब, ये मैं आपको अभी समझाऊंगी। यह एक स्थायी मेमोरी है जिसमें संग्रहित डेटा व सूचनाएं स्वयं नष्ट नहीं होती। ठीक है, ये परमानेंट मेमोरी होती है जो स्वयं नष्ट नहीं होती और ये स्थायी मेमोरी होती है। संग्रहित डेटा व सूचनाओं को बदला नहीं जा सकता। रोम में क्या होता है कि जो भी हमने डाटा स्टोर कर लिया है उसमें हम कोई भी चेंजेस बाद में नहीं कर सकते। कंप्यूटर को बंद कर देने पर भी रोम में सूचनाएं बनी रहती है क्योंकि वो स्थायी मेमोरी है, उसमें वो नष्ट नहीं होती, इसलिए कंप्यूटर अगर हम बंद भी कर दें तो वे स्थायी बनी रहती है।
कंप्यूटर को बंद कर देने पर भी रोम की सूचनाएं बनी रहती है, जैसे हमने अभी पढ़ा। और रोम का प्रयोग स्थायी प्रकृति के प्रोग्राम या डेटा का संग्रहण करने के लिए किया जाता है। ये आपके सामने जो डिवाइस दिख रही है ये सी पी यू के अंदर होती है और इसे ही हम रोम के नाम से जानते हैं। वैसे तो आपने ये सब नहीं देखा होगा, लेकिन फिर भी मेरी जिम्मेदारी है आपको सब चीज़ें बिल्कुल क्लियर करके चलना। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये डिवाइस होती है रोम, जिसे हम रीड ओनली मेमोरी के नाम से जानते हैं। इसी डिवाइस के अंदर जो डाटा स्टोर होता है वो परमानेंट होता है, वो खुद से नष्ट नहीं होता है और इसको बदला नहीं जा सकता। जो डाटा एक बार हम इसमें स्टोर कर देते हैं उसको हम दोबारा से चेंज नहीं कर सकते। अब हम जानेंगे अगली मेमोरी जो कि प्राइमरी मेमोरी के अंदर आती है, जिसका नाम है पी रोम। पी रोम की फुल फॉर्म होती है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। आप नोट करते चलिए साथ साथ में, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी इसकी फुल फॉर्म होती है और यह एक विशेष प्रकार का रोम होता है जिसमें एक विशेष प्रक्रिया द्वारा उपयोगकर्ता के अनुकूल डाटा को प्रोग्राम किया जाता है। एक बार प्रोग्राम कर दिए जाने पर यह सामान्य रोम की तरह व्यवहार करता है। मतलब कैसा? सामान्य रोम की तरह कैसा व्यवहार करता है? ये स्थायी हो जाता है, इसमें हम फिर से दोबारा चेंज नहीं कर सकते और अगर हम कंप्यूटर बंद कर भी देते हैं तो ये डाटा हमेशा के लिए फिर भी स्टोर रहता है। ठीक है दोस्तों, और आपको एक ट्रिक बताऊं इसको याद करने की। अगर हम बात करें रोम यानी रीड ओनली मेमोरी, ठीक है, अगर हमें नहीं पता कि इसका डेटा हम दोबारा से चेंज कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, हमें मान लिया याद नहीं है, तो इसको कैसे रखेंगे? रीड ओनली मेमोरी मतलब केवल सिर्फ रीड कर सकते हैं, रीड ओनली, ओनली रीड कर सकते हैं, उसमें राइट कुछ नहीं कर सकते, ठीक है, कोई चेंज नहीं कर सकते, ओनली रीड कर सकते हैं। इस तरह से आप इसको याद रखिए। अब बात करते हैं ई पी रोम की। इसका मतलब क्या होता है? सबसे पहले तो इसकी हम फुल फॉर्म जानेंगे। ई पी रोम मतलब erasable programmable read only memory. E से इरेजेबल, पी से प्रोग्रामेबल एंड then फिर वही सेम रीड ओनली मेमोरी। इस प्रकार की रोम में पराबैंगनी किरणें यानी अल्ट्रावायलेट रेज की सहायता से पुराने प्रोग्राम को हटाकर नया प्रोग्राम लिखा जा सकता है, क्योंकि बताया ना इरेजेबल, उसको हम इरेज कर सकते हैं, हटा करके नया प्रोग्राम लिखा जा सकता है इसमें। इसके लिए ई पी रोम को सर्किट से निकालना पड़ता है, इसे अल्ट्रावायलेट ई पी रोम भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आपको क्लियर हुआ ये सब। अब हम जानेंगे ई ई पी रोम के बारे में। ठीक है दोस्तों, हम कुछ नहीं छोड़ेंगे सिलेबस में जितना भी है, और इन सब की फुल फॉर्म आपसे पूछ ली जाती है, तो इतना तो आप साथ साथ नोट डाउन करते चलिए। ई ई पी रोम की फुल फॉर्म क्या होगी? Electrable erasable programmable read only memory. E से इलेक्ट्रेबल, या electri electrically erasable programmable read only memory. Electrically erasable programmable read only memory आपने नोट कर लिया, ठीक है। अब जानते हैं इसके बारे में। इस तरह की रोम को सर्किट से निकाले बिना इस पर उच्च विद्युत विभव की सहायता से पुराने प्रोग्राम को हटाकर नया प्रोग्राम लिखा जा सकता है। इसका उपयोग मुख्यतः अनुसंधान में किया जाता है। ठीक है दोस्तों, आपको क्लियर हुआ। अब हम बात करेंगे अगली मेमोरी के बारे में जो कि प्राइमरी मेमोरी के अंदर ही आती है, जिसका नाम है रैम यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी। ठीक है दोस्तों, आप इसको भी नोट डाउन करके चलिए। रैम की फुल फॉर्म होती है रैंडम एक्सेस मेमोरी। यह एक अस्थायी मेमोरी होती है। हमने क्या पढ़ा, रोम कैसी मेमोरी है, स्थायी, परमानेंट, और रैम कैसी है, अस्थायी, यानी ये सुरक्षित नहीं होती। अगर हमारा कंप्यूटर बीच में बंद हो जाता है, कंप्यूटर में पावर सप्लाई बंद हो जाती है, तो सारा डाटा हमारा डिलीट हो जाता है, ये परमानेंट नहीं होता। ठीक है, तो इस तरह से कैसी मेमोरी हुई, अस्थायी मेमोरी, जहां डेटा और सूचनाओं को अस्थायी तौर पर रखा जाता है, यानी कुछ टाइम के लिए। और रैंडम एक्सेस मेमोरी में सूचनाओं को क्रमानुसार न पढ़कर सीधे वांछित सूचना को पढ़ा जा सकता है। इसमें संग्रहित सूचनाओं को बदला जा सकता है। रोम में क्या था, हम उसमें बदल नहीं सकते थे, सिर्फ पढ़ सकते थे, लेकिन इसमें संग्रहित सूचनाओं को बदला जा सकता है। इसमें कंप्यूटर की पावर सप्लाई बंद कर देने पर रैम में संग्रहित डाटा डिलीट हो जाता है, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया। लेकिन रोम में बिल्कुल इसका अपोजिट है। ठीक है, ये आपके सामने डिवाइस जो है यह है रैम, आप देख लीजिए, जिसको जिसको हम फुल फॉर्म बोल सकते हैं रैंडम एक्सेस मेमोरी। ठीक है दोस्तों, अब रैम को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है, डायनामिक रैम और स्टैटिक रैम। डायनामिक रैम में क्या होता है कि अगर कंप्यूटर की सप्लाई बंद हो जाए तो कुछ चांसेस होते हैं डेटा को सुरक्षित रखने के, यानी उसमें फिर भी वो डाटा स्टोर रहता है। लेकिन अगर स्टैटिक रैम की बात करें तो उसमें क्या होता है, अगर कंप्यूटर की पावर सप्लाई बंद होती है तो संग्रहित डेटा सुरक्षित रहता है। जबकि डायनामिक में क्या होता है कि जो डाटा होता है वो उसके साथ ही डिलीट हो जाता है, लेकिन स्टैटिक में संग्रहित रहता है सप्लाई बंद होने के बाद भी हमारा डेटा। दोस्तों हम आज की क्लास यहीं तक रखेंगे, क्योंकि अगर हम सेकेंडरी मेमोरी और कैशे मेमोरी इनके पार्ट्स तक सब कुछ डिस्कस करेंगे इसी वीडियो में तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, फिर आपको सब सर के ऊपर से जाने लगेगा। तो हम उतना ही रखेंगे जितना आपको अच्छे से क्लियर होगा। ठीक है, आज हमने बात करी मेमोरी क्या होती है, उसके कितने टाइप्स होते हैं, कौन कौन से होते हैं, हमने डिस्कस करा प्राइमरी मेमोरी को पूरा, डिटेल में, ठीक है। प्राइमरी मेमोरी के टाइप्स हमने डिस्कस किए, कल मिलते हैं और डिस्कस करेंगे सेकेंडरी मेमोरी के बारे में, ठीक है दोस्तों। वीडियो कैसी लगी ये बताना आप बिल्कुल मत भूलिएगा।
आशा करती हूँ आपको बहुत अच्छे से सब कुछ समझ आया होगा। दोस्तों अगर कोई भी पॉइंट आपको नहीं समझ आया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख भेजिए, और अगर आपके कोई भी सुझाव है तो हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और हमारे टेलीग्राम का ग्रुप नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप उसको ज्वाइन कर लेना। और फिर अगर आपकी कोई क्वेरी रहती है मैं आपको अगली वीडियो में उसे ज़रूर एक्सप्लेन करूँगी। Thank you. अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए।